Hello friends, welcome back to pretty corner. जय सिया राम दोस्तों। और देखिए, जैसा कि आप लोगों को पता ही है, सकरात बस आ ही गई है और सकरात पे बहुत सारे नियम लिए जाते हैं, दान किए जाते हैं। तो मैंने आपको पहले भी बहुत सारे नियम की वीडियोस बना के दी हुई है कि आप कैसे नियम उठा सकते हैं, कैसे उनका उद्यापन कर सकते हैं।
तो देखिए, आपको चैनल पर ये सभी वीडियोस मिल जाएंगी सकरात से रिलेटेड, दान, धर्म, उद्यापन विधि वगैरह की। इन सब की मैं एक प्लेलिस्ट बनाकर लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी डाल दूंगी और ऊपर आई बटन पे भी दे दूंगी, आप ज़रूर देखिएगा। और आपको जो भी नियम सरल लगे या लगे आप उसे अपना सकते हैं तो आप भी उन्हें अपनाइएगा। और उसके बाद भी अगर आपको कोई डाउट है तो आप मुझसे कमेंट में पूछ सकते हैं। मैं पूरी पूरी कोशिश करूंगी कि मैं आपके सभी क्वेश्चन का आंसर जल्दी से जल्दी दे पाऊं। और देखिए, आज की इस वीडियो में मैं आप लोगों को बताऊंगी सकरात वाले दिन से उठाया जाने वाला 365 दिन का नियम कोठी मुट्ठी। ये नियम भी पूरे साल के लिए लिया जाता है। सकरात वाले दिन सुबह स्नान आदि करने के बाद अगर आपने पहले कोई नियम लिया है तो उसका आप उद्यापन कर दीजिएगा और उसके बाद आप ये वाला नियम पकड़ सकते हैं। तो देखिए, इसमें आपको क्या करना होता है, इसमें आपको रोज एक मुट्ठी नाज दान करना होता है। अनाज दान करेंगे आप तो आप चाहें तो देखिए गेहूं ले सकते हैं, चावल ले सकते हैं, बाजरा ले सकते हैं, कोई भी अनाज आप ले सकते हैं। या आप चाहें तो दालें भी ले सकते हैं, तिल ले सकते हैं, या आप सीजन के हिसाब से भी दे सकते हैं। जैसे सर्दियां हैं तो आप बाजरा दे दीजिए, तिल दे दीजिए। जैसे सकरात के आसपास तिल का बहुत महत्व होता है दान का, तो आप अपने हिसाब से भी दे सकते हैं। तो देखिए, इसमें आपको क्या करना होता है, आपको रोज एक मुट्ठी दान करना होता है अनाज। तो देखिए, इस तरीके से आप एक मुट्ठी भरेंगे और आप रोज इस तरीके से अपना दान निकाल देंगे। तो देखिए, अब आप पूछेंगे कि इतने छोटे से, इतने थोड़े से से किसका पेट भरेगा या फिर इतना सा मैं किसको देने जाऊं। तो देखिए, उसका सोल्यूशन है, आप इस तरीके से कोई डिब्बा वगैरह बना लीजिएगा, क्योंकि देखिए प्लेट वगैरह तो घर में ऐसी रखी रहेगी तो अच्छी भी नहीं लगती। आप ऐसा कोई डिब्बा बना लीजिए, रोज आपको उसमें एक मुट्ठी इस तरीके से अपना याद करके हिसाब रखते हुए ऐसे दान कर देना है। रोज की हम एक मुट्ठी दान कर देंगे। और अगर आपकी किसी कारण से छुट्टी हो जाती है, आप कहीं घूमने चले गए थे, आपको याद नहीं रहा, तो आप उस दिन इस तरीके से दो मुट्ठी, तीन मुट्ठी अपने दिन गिनते हुए इस हिसाब से आप डाल देंगे। उसके बाद जब आपका डिब्बा भर जाए, देखिए पंद्रह दिन में भरे, आपका महीने में भरे या दो महीने तीन महीने में भरे, आप अंदाजा ले सकते हैं। या यूं कह लीजिए आप एक ऐसा डिब्बा बना लीजिए जिससे आप एक महीने का दान करेंगे तो अच्छे से आपका जो है ना इकट्ठा हो जाएगा कुछ नाज या कुछ भी चीज जो आप आराम से दान कर सके। उसके बाद जब आपका डिब्बा पूरा भर जाएगा तो आप किसी भी गरीब को जिस भी ज़रूरतमंद को आपको लगे ज़रूरत है इसकी, आप उसे दान दे दें। देखिए, दान हमेशा सुपात्र को किया जाता है, कुपात्र को नहीं किया जाता। सुपात्र से यहाँ मेरा मतलब है जिसे दान की ज़रूरत है, जो आपके दान की हुई चीज़ की वैल्यू रखता हो। देखिए, भरे भराए को भरने से कोई फ़ायदा नहीं है। आप उसे दें जो आपके इस दान का महत्व जानता हो या उसके लिए ज़रूरी हो। तो देखिए, आप इसमें जो है ना, गेहूँ कर सकते हैं, चावल कर सकते हैं, बाजरा कर सकते हैं, आटा कर सकते हैं, दलिया कर सकते हैं, या आप ऐसा कर सकते हैं, बारह महीने में बारह अलग चीज़ कर दीजिए, या आप बारह के बारह महीने सेम एक ही चीज़ कर सकते हैं। उसके बाद देखिए, जब आपको लगे कि हाँ ये अब इतना दान हो गया है कि ये किसी के काम आ सके, एटलीस्ट वो इसे पिसवा भी सके, तो आप ये किसी को दे के आ सकते हैं। आप चाहें तो इसी में और ज़्यादा भी बढ़ा के दे के आ सकते हैं, ऐसी कोई कंडीशन नहीं है कि बस आप एक ही इतना ही देंगे, पर आपकी जो मुट्ठी है वो उतनी ही काउंट होएंगी जितनी आपके डिब्बे में भरी थी। उसके बाद आप चाहें तो इसे कितना और बढ़ा के भी दे के आ सकते हैं, ताकि जिसको भी आप दे रहे हैं उसके ज़्यादा अच्छे से ये काम आ सके। तो देखिए, आप इसी तरीके से एक संक्रांत से लेके दूसरी संक्रांत तक इस तरीके से दान कर देंगे। और जब हमारा एक साल कंप्लीट हो जाएगा, यानी कि हमारी 365 दिन की मुट्ठी कंप्लीट हो जाएंगी, उसके बाद हमें इसका उद्यापन करना होगा। तो देखिए, उद्यापन आप अपने हिसाब से कर सकते हैं, कम या ज़्यादा आप कितना भी बढ़ा सकते हैं या आप मिनिमम कितना भी दे सकते हैं। तो देखिए, सबसे पहले हो सके तो आप जो है, अगर आपने किसी एक ही बंदे को दिया है तो भी, या अलग-अलग को दिया है तो भी, तो आप पाँच किलो ग्यारह किलो जितना हो सके उतना अनाज और दान कर दीजिए संक्रांत वाले दिन, जिस दिन आप लास्ट वाले दिन अपनी मुट्ठी भरेंगे तो उस दिन आप बढ़ा के एक डिब्बे की जगह आप पाँच किलो ग्यारह किलो ऐसे भी दे के आ सकते हैं। अनाज आप कोई भी दे सकते हैं, जैसा कि मैंने आपको पहले ही बताया है। और उसके साथ साथ आप कुछ चीज़ें और दे दीजिएगा। तो देखिए, आप चाहें तो साड़ी दे सकते हैं, उसके ऊपर आप सुहाग का सामान दे सकते हैं, पैंट शर्ट का जोड़ा दे सकते हैं, ताकि किसी के जो है ना कपड़े वगैरह भी काम आ जाएं। और सुहाग का दान तो जैसे कि मैंने आपको वैसे भी बताया बहुत अच्छा होता है, आपके सौभाग्य में वृद्धि करता है, आपके जो क्या कहते हैं सारे ग्रह नक्षत्र होते हैं उन्हें ठीक करती हैं ये चीज़ें। तो आप संक्रांत वाले दिन इन चीज़ों का दान हो सके तो ज़रूर करें। साथ में आप कुछ खाने का सामान भी दे के आए, जैसे कि देखिए सूखा राशन दे सकते हैं आप, या फिर जैसे कोई मिठाई दे सकते हैं, तिल तिल की पट्टी हुई या गज्जक हुई, रेवड़ी हुई, मूंगफली हुई, इन इस तरह की चीज़ें भी आप दे के आ सकते हैं, बहुत अच्छी रहती हैं। और हो सके तो आप जितना चाहें इसे बढ़ा लें, या फिर मिनिमम आप चाहें तो सिर्फ केवल अपने जो आपने नाज दान किया है वो दे के भी इसका समापन कर सकते हैं। और उसी के साथ आप इसके ऊपर थोड़ी सी दक्षिणा ज़रूर रखें, कम या ज़्यादा अपने सामर्थ्य के अनुसार आप रख सकते हैं, लेकिन दक्षिणा आप ज़रूर रखें। तो देखिए, जैसी आपकी मर्जी हो, जैसी आपकी सामर्थ्य हो, उस हिसाब से आप इसका उद्यापन कर सकते हैं। आप चाहें तो बिस्तरे भी दान कर दें, आप जितना चाहें इसे बढ़ा सकते हैं या जितना चाहें अपने हिसाब से इसे घटा भी सकते हैं। देखिए दान है, कितना भी बढ़ा दीजिए आप। उसके बाद आप इसे मिनस ज़रूर दीजिएगा। जो भी आप दान दें उसे मिनस ज़रूर दें, थोड़े से पल्ले में आप जल लेते हुए। मैंने बहुत बार आपको बताया कि आपको मिनसना कैसे है। उसके बाद देखिए बात करते हैं आप ये देंगे किसे। तो देखिए मैं तो यही कहूँगी, इस तरह का अगर आप कुछ भी दान करते हैं तो आप किसी ज़रूरतमंद को ही दें। तो आप चाहें तो जैसे रिक्शे वाले होते हैं या आपके आसपास आपको रेलवे स्टेशन पे, बस स्टैंड पे बहुत से ऐसे लोग मिल जाएंगे जिनके पास खाने के लिए भरपेट खाना भी नहीं है, तो आप ऐसे लोगों को देखकर उन्हें अपना दान दे सकते हैं। और ज़रूरी नहीं है कि आपने एक बार जिसको दिया है हर महीने ही आप उसको ही देंगे। तो अगर आप एक ही इंसान को देना चाहते हैं, कोई आपके आसपास है तो आप बेशक दे सकते हैं, नहीं तो आप किसी को भी अलग-अलग जनों को भी ये हर महीने अलग-अलग दान दे सकते हैं। तो इस तरह से बहुत ही सरल तरीके से आप कोठी मुट्ठी का दान उठा सकते हैं, नियम उठा सकते हैं। तो आपको वीडियो कैसी लगी मुझे ज़रूर बताइएगा, और अगर अच्छी लगी हो तो ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा, लाइक कीजिएगा और सब्सक्राइब करना तो बिल्कुल भी मत भूलिएगा हमारे चैनल pretty corner को। देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। जय सिया राम।